चंद्रयान वन कवर करने गया था। उसके पहले कवर करते हुए काफ़ी कुछ जान समझ लिया था। हम जब श्रीहरिकोटा गए तो छत पर दुनिया भर से आए अंतरिक्ष विज्ञान को कवर करने वाले पत्रकारों को देख सहम गया। एक तो उनके पास जो कैमरे और लेंस थे वही भारतीय चैनलों के पास नहीं थे। दूसरा, उनमें से कईयों ने 30-30 साल से अंतरिक्ष विज्ञान को कवर किया हुआ था। मैं सबका सुन रहा था, उनके अनुभव और विश्लेषण के आसपास कहीं नहीं था। लगा कि हम अपने दर्शकों को माहौल के वर्णन से ज़्यादा क्या बता रहे हैं। साथ में खड़े हिंदी चैनल के एंकरों के दम्भ ने काम आसान कर दिया कि हम पहले अंतरिक्ष विज्ञान की घटना को बरसाने की होली के कवरेज में कन्वर्ट करेंगे और फिर रंग और बौछारों की बात कर निकल जाएंगे। मगर जब भी उन खब्बू अंतरिक्ष विज्ञान के रिपोर्टरों पर नज़र पड़ती, घबराहट होने लगती। खैर, अपनी बिना आर्टिकल और प्रीपोजिशन वाली अंग्रेजी के सहारे बातचीत शुरू कर दी। उन्हें भी हैरानी थी कि भारत इतना बड़ा काम करने जा रहा है। उन्हें शक था कि भारत नहीं कर पाएगा। सुबह सुबह बारिश होने लगी तो उनका शक मजबूत होने लगा। तभी कुछ सेकेंड या कुछ मिनट के लिए बारिश रुकती है और चंद्रयान वन अपने सफ़र पर निकल पड़ता है। लगा कि प्रक्षेपण से निकले धुएं के साथ हम भी हो लें। तब उन सभी खब्बू पत्रकारों के पास गया और उनसे हाथ मिलाया और बधाई दी। मज़ा आया था। एक कोर हल्का सा भीग गया था। बार भी कहा गया कि मैं आ जाऊं, लेकिन मनीला के कारण नहीं जा सका। ना कहते हुए गहरा अफसोस हो गया, लेकिन ये भरोसा था कि हम चांद पर उतर जाएंगे। मुझे जरा भी शक नहीं हुआ। खबर सुनकर चुप हो गया। सीने में दुख सा कुछ उतरा। इसरो फिर से पहुंच जाएगा जहां आज नहीं पहुंच सका। इस दौरान इसरो के वैज्ञानिकों से खूब बातचीत की थी। आज जिन महिला वैज्ञानिकों की बात हो रही है उनमें से कईयों से तब बात की थी, जिनके बीच से हिंदी बोलने वाली या बोलने वाला खोजा और इसरो ने भी मदद की। तब इसरो का जोर था कि जनता के बीच उनके काम की पहुंच गंभीरता से हो। काफ़ी समय लेकर एक एक बात समझाते थे ताकि रिपोर्टिंग ठीक से हो। उन्हीं वैज्ञानिकों ने जब हिंदी के चैनलों के बंदरों को चांद चांद करते कूदते देखा तो अफसोस तो हुआ ही होगा। वो क्या कर सकते हैं। मेरी सलाह माने तो दिल्ली के चिल्ड्रन पार्क में चंद्रयान 2 की अनुकृति लगा दे। उसमें स्लोप जरूर बनाएं ताकि न्यूज़ एंकर ससरते हुए नीचे आए और कह सकें कि देखो हम चांद पर उतर आए हैं। राजा गार्डन के दीनदयाल पार्क में आकर आप भी चांद पर उतर सकते हैं। चंद्रयान 2 की असफलता के दुख को इस चैनलों ने स्वामी चंद्रा बना दिया है। दोस्तों, ये लेख थे रवीश कुमार के, जो The News Bharti के जरिए आप तक पहुंचाया जा रहा है।